इस वीडियो में हम बात करना वाले हैं जो फेस्बुक टीम ने इन एस्ट्रीम एड्स को रिमूब कर दिया है तो इन एस्ट्रीम एड्स को आप कैसे वापिस लाएंगे सब कुस डिटेल में बताने वाला हूँ तो गाईज अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो पे लाइक कर देना और चैनल को सस्क्राइब कर देना ऐसे ही रिलेटेड वीडियो आपको मिलती रहेगी तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सो गाईज हम आच चुके हैं अपने मुवाइल के स्क्रीन पे और आप देख सकते हैं यहां पे थ्री डॉट वाली ओप्शन पे किलिक करना है जैसे ही आप थ्री डॉट वाली ओप्शन पे किलिक करते हैं यहां पे प्रफेशनल डैस बोड वाली ओप्शन पे किलिक करना है professional dashboard वाली option पे click करने के बाद जो है सभी facebook users को जो है इक doubt है कि in stream ads को जो facebook ने remove किया उसको वापिस कैसे लाएंगे और क्या ऐसा गलती हुआ है जो facebook ads on reels को जो है और in stream को जो है facebook ने remove कर दिया है तो simply मैं जाता हूँ monetization वाली option पे monetization वाली option पे click करने के बाद जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे option सो होता है in stream ads का सभी users जो भी है facebook का users उसका in stream ads को जो है remove कर दिया गया है तो simply आप देख सकते हैं यहाँ पे not at eligible eligible का option सो हो रहा है और जैसे ही मैं in stream ads वाली option पे click करता हूँ तो यहाँ पे जो है कोई भी criteria सो नहीं हो रहा है facebook ने यह बहुत ही बड़ा update किया है जो facebook profile वाली users थे वो long video डाल के जो है अपना yearning करते थे तो facebook ने इसको कुछ दिनों के लिए update किया है और यहाँ पे जो है एक log का option सो कर दिया है तो simply हम बात करते हैं in stream ads को जो है हम enable कैसे करें और इसको वापिस कैसे लाएं तो simply facebook ने कोई भी ऐसा update नहीं किया in stream ads को वापिस लाने के लिए यह जो है 24 hours में आपका जो है enable कर दिया जाएगा और जो भी facebook का users है अगर आपके इस profile पे in stream का option सो नहीं हो रहा है तो in stream का option जो है 24 hours में यह सो होना लेगेगा मेरा भी जो यह facebook profile है यहाँ से जो है in stream का option सो नहीं हो रहाता और आज मैं जो facebook का profile है उसको open करके देखा तो यहाँ पे in stream का option सो होने लगा है तो इसमें कोई भी गवड़ाने की बात नहीं है आपका in stream का जो option है सोक कर दिया जाएगा